भक्तों, प्रेम से बोलिए जय माता की। अभी तक की चार अध्यायों में आपने किस प्रकार देवी की उत्पत्ति हुई और किस प्रकार महिषासुर का मर्दन हुआ, ये सब कथा का श्रवण किया। अब पंचम अध्याय में आपको सुनाता हूँ कि चंड मुंड ने देवी के सौंदर्य को देखकर अपने दूत को उनके पास भेजा और उन्हें अपने साथ चलने के लिए कहा, और देवी ने किस प्रकार उसके साथ संवाद किया, ये कथा आप श्रवण करें। ऋषि ने आगे कहना प्रारंभ किया कि प्राचीन काल में शुंभ और निशुंभ नामक महाबलवान दानवों ने बल मद से गर्वित होकर इंद्रासन को अपने अधीनस्थ कर लिया। उन दानवों ने सूर्य, चंद्र, कुबेर, यम, वरुण आदि देवताओं के अधिकारों का भी हरण कर लिया और उन दोनों ने अग्नि और वायु को भी अपदस्थ कर दिया। अर्थात उन दोनों भाइयों ने संपूर्ण स्वर्गलोक को हस्तगत कर लिया और वहां से देवताओं को खदेड़ दिया। उन दोनों राक्षसों से पराजित तथा अपमानित होकर सभी देवताओं ने अपराजिता देवी का ध्यान किया और पूर्व काल में जगदम्बा द्वारा देवों को वर प्राप्त था कि जब भी उन पर किसी प्रकार का संकट उपस्थित होगा तभी देवी की आराधना द्वारा उनका संकट दूर हो जाएगा। ऐसा सोचकर सभी देवता हिमालय पर्वत पर जाकर भगवती विष्णु माया की स्तुति करने लगे और देवताओं ने कहा कि हे देवी, आपको नमस्कार है। महादेवी शिवा को हम सबका प्रणाम है। प्रकृति एवं भद्रा को नमस्कार है। हम लोग नियम पूर्वक जगत जननी जगदम्बा की वंदना करते हैं। रौद्रा, नित्या, गौरी एवं धात्री देवी को मेरा बारंबार नमस्कार है। ज्योत्स्नामयी, चंद्र स्वरूपिणी तथा सुख स्वरूपिणी देवी को मेरी सतत वंदना है। शरणापन्नों के लिए कल्याणमयी, वृद्धि करी एवं सिद्धि स्वरूपिणी देवी को हम सब लोग बार बार प्रणाम करते हैं। दानवों की लक्ष्मी, राजाओं की लक्ष्मी तथा शर्वाणी स्वरूपिणी जगदम्बा को हम सब नतमस्तक होकर अभिवादन करते हैं। Durga संकट हारिणी, सर्वसारभूता, सर्वकारिणी, ख्याति, कृष्णा और धूमा देवी को मेरा सदैव नमस्कार है। अत्यंत सौम्या एवं अत्यंत रुद्रा देवी को हम सब सौ सौ बार नमस्कार करते हैं। जगत की आधार स्वरूपिणी देवी को हमारा नमस्कार है। संपूर्ण प्राणियों में विष्णु माया के नाम से अभिहित देवी की हम सब सतत वंदना करते हैं।
समस्त जीवों में चेतना नाम से युक्त देवी का हम अभिवादन करते हैं। सभी प्राणियों में बुद्धि रूप से अवस्थित देवी को प्रणाम है। समस्त जीवों में निद्रा रूप में स्थित देवी की वंदना करते हैं। सभी जीवों में क्षुधा रूप में विद्यमान देवी को अभिवादन करते हैं और सभी जीवों में छाया रूप में स्थित देवी को नमस्कार करते हैं। जो सभी प्राणियों में शक्ति, तृष्णा एवं शांति रूप में अवस्थित है, उन देवी का मैं बारंबार अभिवादन करता हूँ। सभी जीवों में जाति तथा लज्जा रूप से विद्यमान रहने वाली देवी को नमस्कार करते हैं। सभी जीवधारियों में शांति, श्रद्धा एवं कांति रूप में अवस्थित देवी को हम बारंबार नमस्कार करते हैं। जो देवी सभी लोगों में लक्ष्मी रूप में अधिष्ठित हैं, उनको नमस्कार है। सभी जीवधारियों में जिनकी स्थिति वृत्ति और स्मृति रूप में है, उनका अभिवादन करते हैं। सभी जीवधारियों में दया रूप में स्थित देवी को नमस्कार है और सभी लोगों में तुष्टि रूप में परिव्याप्त देवी को नमस्कार है। इस सृष्टि में जिनकी स्थिति मातृ तथा भ्रांति रूप में है, उन देवी को प्रणाम है। सभी प्राणियों में व्याप्त इंद्रियों की अधिष्ठात्री देवी को नमस्कार करते हैं और जिनकी व्याप्ति इस सृष्टि से चैतन्य रूप में है, उन देवी को नमस्कार करते हैं। प्राचीन काल में अपनी इष्ट सिद्धि के लिए देवों ने जिनकी स्तुति की थी तथा चिरकाल तक देवराज इंद्र ने जिनका सेवन किया था, वह कल्याणदात्री ईश्वरी हमारा हित एवं मंगल करे तथा मेरे द्वारा आई हुई विपत्तियों का निवारण करे। इस समय दैत्यों के अनाचार से पीड़ित होकर हम सभी देवता जिन परमेश्वरी को प्रणाम करते हैं तथा जो व्यक्तियों द्वारा श्रद्धान्वित होकर स्मरण करने से उनके समस्त संकटों का निवारण करती है, वे ही जगदम्बा हमारे कष्टों को भी दूर करे। इसके बाद ऋषि ने कहा कि हे राजन, देवताओं द्वारा जिस समय वहां स्तुति पाठ हो रहा था, उसी समय पार्वती जी ने भी वहां गंगा स्नानार्थ पदार्पण किया था और मनोहारी भ्रुकुटी से युक्त उन भगवती पार्वती ने देवताओं से पूछा कि हे देवो, आप लोग यहाँ किस कारण से आए हैं और आप यहाँ किसकी वंदना कर रहे हैं? तब उन्हीं के शरीर को से निर्गत शिवा देवी ने उत्तर दिया कि ये सभी देव युद्ध में शुंभ निशुंभ नामक दैत्यों से अपमानित एवं पराजित होकर मेरी ही स्तुति कर रहे हैं। पार्वती जी के शरीर कोष से ही अंबिका देवी की उत्पत्ति हुई थी, इसलिए वे त्रैलोक्य में कौशिकी नाम से संबोधित की जाती है। कौशिकी की उत्पत्ति के बाद पार्वती जी के शरीर का रंग काला पड़ गया, इसलिए उनको कालिका नाम से संबोधित किया गया।
तदंतर शुंभ निशुंभ के अनुचर चंड मुंड ने आकर परम मुग्ध कारणी रूप वाली अंबिका देवी को देखा और देवी का अवलोकन करने के बाद उन्होंने शुंभ दैत्य से जाकर कहा कि महाराज, मैंने हिमालय पर्वत पर एक अतीव सुंदरी स्त्री को देखा है, उसकी कांति से हिमालय आलोकित हो रहा है। वैसी अनिद्य सुंदरी को अब तक किसी ने नहीं देखा होगा। हे दानवराज, आप पता लगाकर उस स्त्री को ग्रहण कर लीजिए। उस स्त्री के समस्त अंगों की शोभा वर्णातीत है और अपनी अंग प्रभा से ही वह संपूर्ण दिग्दिगंतों को प्रकाशित कर रही है। अभी तक वह हिमालय पर ही विद्यमान है। आप चलकर उसे स्वयं अपनी आंखों से देख सकते हैं। इस समय आपके आवास स्थान में सभी अमूल्य रत्न, हाथी, घोड़े आदि शोभित हो रहे हैं। आपने ही इंद्र से ऐरावत, पारिजात वृक्ष एवं अश्वों में श्रेष्ठ उच्चैश्रवा नामक घोड़ा छीन लिया था। इसके अतिरिक्त हंसों से जुता हुआ ब्रह्मा जी का रत्न जड़ित विमान भी आपके यहाँ रखा हुआ है। आपने कुबेर से महापद्म नामक निधि भी हरण कर ली है। समुद्र ने केसरों से सुगंधित अपना किंजलकिनी नामक माला आपके हाथों सहर्ष समर्पित कर दी है, जिसके कमल सदैव हरे भरे बने रहते हैं। वरुण देव का सोना बरसाने वाला छाता भी आपके घर की शोभा बढ़ा रहा है तथा प्रजापति का उत्तम व्रत भी आपके अधिकार में है। हे असुरराज, मृत्यु की उत्क्रांतिता नामक शक्ति भी आपने उपलब्ध कर ली है। वरुण का पाश तथा समुद्र गर्भ के अनेक रत्न आपके छोटे भाई निशुंभ के पास हैं। अग्नि ने दो दिव्य वस्त्र आपको स्वयं अर्पित कर रखे हैं। हे दैत्यराज, इस प्रकार आपने संपूर्ण रत्नों का संग्रह कर रखा है, फिर आप स्त्रियों में रत्न रूपी देवी को ही क्यों छोड़ रखा है? अतः इसे भी आप अपनी अनुगामिनी बना लीजिए। ऋषि ने पुनः कहा कि हे भक्तों, चंड मुंड के मुख से ऐसी अनहोनी बात सुनकर शुंभ ने देवी के पास महादानव सुग्रीव को दूत बनाकर भेजा और शुंभ ने उस राक्षस से कहा कि तुम उसे प्रलोभन देकर हमारे पास लेकर आओ। शुंभ का आदेश मिलते ही वह दानव पर्वत के उस रमणीक भाग में आ गया जहां देवी पहले से ही विराजमान थी। तब शुंभ के दूत ने देवी से मधुर वचन में कहा, दूत ने देवी से कहना प्रारंभ किया कि हे देवी, इस समय दैत्यराज शुंभ ही इस त्रिलोक में एकमात्र अधिपति हैं। उन्हीं का भेजा हुआ मैं दूत के रूप में तुम्हारे सम्मुख उपस्थित हुआ हूँ। सभी देवगण उनकी आज्ञा का पालन बिना प्रतिरोध करते आए हैं। कोई भी उनका आदेश नहीं टाल सकता। उन्होंने संपूर्ण देवों पर विजय प्राप्त कर ली है। तुम्हारे लिए उन्होंने जो संदेश मुझसे कहलवाया है उसे तुम ध्यान देकर सुनो।
तो दानवराज कहते हैं कि इस समय सारी सृष्टि मेरे वशीभूत है, देवता भी मेरी बात का उल्लंघन नहीं कर सकते। संपूर्ण यज्ञों का मैं ही पृथक पृथक रूपों में भोगता हूँ। त्रिलोकी के समस्त श्रेष्ठतम रत्न मेरे पास उपलब्ध हैं। देवराज इंद्र का सर्वश्रेष्ठ वाहन ऐरावत हाथी मेरे पास है। क्षीर सागर के मंथन काल में प्राप्त उच्च श्रवा नामक अश्वरत्न देवताओं ने मुझे दे डाला है। इसके अतिरिक्त नागों, गंधर्वों या देवों के पास जितने अमूल्य निधि थे वे सब मेरे अधीन हैं। हे देवी, हम लोग तुम्हें नारियों में रत्न मानते हैं, अतः तुम हमारे पास चली आओ, क्योंकि उन दुर्लभ वस्तुओं का उपभोग करने वाला एकमात्र मैं ही राजा हूँ। हे चंचलाक्षी, तुम मेरे या मेरे महाबलवान भाई निशुंभ के पास रहकर सुर दुर्लभ सुखों का उपभोग करो, क्योंकि तुम रत्न स्वरूपा हो। मेरा वर्ण करके तुम अतुल संपत्ति की अधीश्वरी बन सकती हो। तुम अपनी समझ से काम लो और मेरी पत्नी बनना सहर्ष स्वीकार करो। तब ऋषि ने कहा कि दूत द्वारा ऐसी बात सुनकर कल्याणकारिणी भगवती Durga अपने मन में गंभीर भाव से मुस्कुराते हुए उस दूत से बोली। देवी ने दानव दूत से कहा कि हे दूत, तुमने जो कुछ भी मुझे बतलाया है यह अक्षरक्ष सत्य है, इसमें तनिक भी संदेह नहीं। इस समय त्रिलोक्य का स्वामी शुंभ तथा उसी के समान पराक्रमी उसका भाई निशुंभ है, किंतु इस विषय में मैंने प्रतिज्ञा की है, उसे भला मैं कैसे तोड़ सकती हूँ। मैं अपना संकल्प तुम्हें बताती हूँ, जो भी प्राणी मुझे समर में पराजित करेगा उसी के साथ मैं विवाह करूंगी। ऐसा अपना प्रण देवी Durga ने उस दूत से कहा। इसलिए यहाँ शुंभ निशुंभ आकर मुझे जीत लें तो मैं शीघ्र ही उनको पतिरूप में ग्रहण कर सकती हूँ। अतएव इस कार्य में विलंब करना ठीक नहीं है। देवी की बात सुनकर दूत ने कहा कि हे देवी, तुम्हारी बातें केवल दंभपूर्ण हैं, लड़ने की तो कल्पना भी नहीं की जा सकती। इस विश्व में ऐसा कोई जीवधारी नहीं जो शुंभ निशुंभ के सामने खड़े होने के सामर्थ्य रखता हो। सभी देवता एक साधारण राक्षस को सामाहिक रूप से नहीं जीत सकते, तब तुम अकेली अबला क्या प्राप्त कर सकती हो। जिन असुरों के आगे इंद्रादिक देवता भी नतमस्तक हो गए, उनके सामने तुम एकाकी क्या कर सकती हो। मेरी बात मान लेने में ही तुम्हारा हित है, अतः तुम मेरे साथ चलो, अन्यथा हम तुम्हें जबरदस्ती ले जाएंगे, तब तुम्हारी मर्यादा कहाँ रहेगी। तो दूत की बात सुनकर देवी ने कहा कि तुम्हारा कहना ठीक है, परंतु मैं अपनी प्रतिज्ञा के कारण विवश हूँ। मैंने बिना सोचे समझे ही ऐसी प्रतिज्ञा कर ली थी, अब उसे कैसे छोड़ दूं। इसलिए तुम अपने स्वामी से मेरी बातें समझाकर कहो और उसके बाद वे जैसा उचित समझेंगे वैसा ही करेंगे। इस प्रकार भक्तों, आज इस पंचम अध्याय में मैंने माँ कालिका का प्रादुर्भाव किस प्रकार हुआ और माँ कौशिकी का प्रादुर्भाव किस प्रकार हुआ और चंडमुंड ने किस प्रकार आकर शुंभ निशुंभ का संदेश भगवती को सुनाया और देवी ने उसका किस प्रकार प्रत्युत्तर दिया, यह संवाद मैंने आपसे कहा। अब छठे अध्याय में माता ने किस प्रकार धूम्रलोचन का वध किया उसकी कथा आपसे श्रवण कराता हूं, ध्यान से सुनिए। ऋषि ने कहा कि देवी के मुख से ऐसी विचित्र बात सुनकर दूत को अत्यंत आश्चर्य हुआ और उसने असुरराज से सारा वृतांत जाकर कहा। दूत से ऐसी बात सुनकर दानवराज अत्यंत क्रोधित होकर अपने सेनापति धूम्रलोचन से बोला कि हे धूम्रलोचन, तुम अपनी सेना के साथ अभी वहां चले जाओ और उस दुष्टा स्त्री के केश पकड़कर घसीटते हुए यहाँ बलपूर्वक लाओ। उसका रक्षक यदि कोई यक्ष, गंधर्व, देवता कुछ भी हो तो उसका वध कर डालो। तो ऋषि ने कहा कि धूम्रलोचन अपने स्वामी का आदेश मिलते ही साठ हजार दानवों को साथ लेकर उसी क्षण चल दिया और पर्वत के निकट पहुंचते ही उसने हिमालय वासिनी देवी को देखा और आज्ञा के स्वर में कड़क कर बोला कि अरे तू मेरे स्वामी शुंभ निशुंभ के पास अभी चल, यदि तू स्वेच्छा से चलने को तैयार नहीं होगी तो मैं तुझे बलपूर्वक पकड़ कर ले जाऊंगा। सेनापति की ऐसी बात सुनकर देवी ने कहा कि तुम राक्षस राज के कहने पर यहाँ आए हो और स्वयं भी पराक्रमी हो। इस समय तुम्हारे साथ विपुल वाहिनी भी है। ऐसी अवस्था में यदि तुम मुझे बलपूर्वक ले भी चलोगे तो मैं तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। उसके आगे की कथा ऋषि ने पुनः कहा कि देवी का इस प्रकार का नकारात्मक उत्तर सुनकर धूम्रलोचन वेगपूर्वक देवी की ओर दौड़ पड़ा। तब देवी ने हुम शब्द का उच्चारण करके उसे वहीं पर ढेर कर दिया। फिर तो वह विशाल सेना एक बार ही देवी पर टूट पड़ी और उसके पश्चात दानवी सेना के साथ अंबिका का तीक्ष्ण बाणों, शक्तियों, फरसों का युद्ध चलने लगा। और इतना भयंकर युद्ध देखकर देवी वाहन क्रुद्ध सिंह भी अपने अयालों अर्थात गर्दन के लंबे बालों को फटकारता हुआ राक्षसी सेना पर घुस पड़ा और सिंह ने कुछ एक को पंजों से खरोंच से, कुछ एक को जबड़ों से, कितनों को धराशायी करके दाढ़ों के प्रहार से मार डाला। उस सिंह ने कितने ही राक्षसों का पेट अपने नाखूनों से फाड़ डाला और कितनों के सिर को थप्पड़ से आघात से उड़ा दिया। कितनों की भुजाएं और मस्तक उसने चबा डाले, कितनों के पेट चीरकर उसने अपने अयालों को फहराते हुए उनका खून पी डाला। देवी के महाबली सिंह ने क्षण मात्र में ही संपूर्ण आसुरी सेना का विध्वंस कर डाला।
जब शुंभ को यह खबर मिली कि युद्ध में धूम्रलोचन मारा गया तथा उसकी समस्त सेना का विनाश भी सिंह ने कर दिया है, तो अत्यंत क्रोधावेश में होकर उसके होंठ कंपायमान हो गए। उसने चंड मुंड नामक दो महाबलशाली दानवों को आदेश दिया कि हे चंड, हे मुंड, तुम अपनी असंख्य सेना के साथ अभी वहां जाकर उसे बांध लो और घसीटते हुए मेरे पास लेकर आओ। यदि उसे इस प्रकार लाना संभव ना हो सके तो आसुरी सेना की मदद से उसे वहीं पर मार डालना और उस दुष्टा की हत्या होने तथा सिंह के मारे जाने पर उस अंबिका को अपने पास में बांध करके शीघ्र ही वापस ले आना। तो इस प्रकार भक्तों, आपने छठे अध्याय में संपूर्ण कथा सुनी कि किस प्रकार धूम्रलोचन का वध हुआ और सिंह ने किस प्रकार संपूर्ण सेना का नाश कर दिया। इसी प्रकार माँ अम्बे की कृपा से आप सबके दुखों का नाश हो, आपको कल्याण की प्राप्ति हो। प्रेम से बोलें जय माता की।